हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे और अपनी पढ़ाई को जारी रखे होंगे। तो चलिए आज हम एक नया अध्याय पढ़ेंगे और हमारे अध्याय का नाम है मेहनत का फल। पाठ को शुरू करने से पहले उसके विषय में जान लेते हैं। तो बच्चों, इस पाठ में एक ऐसे व्यक्ति की कहानी है जो कोई काम नहीं करता था, किंतु एक दिन परिश्रम के बल पर वह एक सफल व्यापारी बन जाता है। कैसे बन जाता है वो इस पाठ में जानेंगे हम। सबसे पहले पाठ में आने वाले कठिन शब्द जान लें और कठिन शब्द हैं परछाई, टिमटिमाते, गट्ठर, टहनिया, अंकुर, व्यापारी, अदृश्य और वास्तव। अब इन कठिन शब्दों को हम इस पाठ में पढ़ेंगे और उनके अर्थों को भी समझेंगे। तो चलिए देर किए बिना अपने पाठ को शुरू करते हैं। किसी गांव में महेश नाम का एक व्यक्ति रहता था। वह प्रतिदिन नदी के किनारे जाकर बैठ जाता। वह कुछ काम नहीं करता था। कोई उससे पूछता कि वह काम क्यों नहीं करता, तो वह सभी को एक ही उत्तर देता, उसके पास कुछ काम ही नहीं है, अतः वह क्या करे। एक दिन वह रात के समय नदी के किनारे बैठा हुआ था। तभी अचानक उसका ध्यान पीछे की ओर गया। उसे एक परछाई दिखाई दी। यह परछाई एक सुंदर परी की थी। महेश परी को देखता रहा। मतलब परी इतनी खूबसूरत थी कि महेश उसे देखता ही रह गया। परी ने पूछा, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? नदी में उठती लहरें देख रहा हूँ, आकाश में टिमटिमाते तारे देख रहा हूँ। टिमटिमाते यानी कि जगमगाते। महेश ने उत्तर दिया। महेश ने कहा, नदी में उठती हुई लहरें देख रहा हूँ और आकाश में जो तारे टिमटिमा रहे हैं उन्हें देख रहा हूँ। तो परी ने कहा, तुम कोई काम क्यों नहीं करते हो? परी ने ये पूछा। महेश ने कहा, मेरे पास करने को कुछ भी नहीं है, मैं बिल्कुल बेकार हूँ। बेकार यानी मेरे पास कोई काम नहीं है। परी ने पूछा, भाई कुछ काम तो कर लो तुम। उसने कहा, जब मेरे पास कोई काम ही नहीं है तो क्या करूं मैं? परी ने कहा, यदि मैं तुम्हें खजाना दे दूं तो तुम क्या करोगे? खजाना यानी कि बहुत बेशकीमती सामान। तो महेश ने एकाएक उत्तर दिया, मौज करूंगा मौज। परी मुस्काई, फिर बोली, मौज बाद में करना, पहले यह बताओ कि यह बाग किसका है जहां हम दोनों खड़े हैं। महेश ने उत्तर दिया, यह बाग मेरा है। परी बोली, इस बाग में कहीं खजाना छिपा है, तुम खोद कर ढूंढ सको तो खजाना तुम्हारा। इतना कहते ही परी महेश की नजरों से ओझल हो गई। ओझल यानी कि गायब हो गई।
बस फिर क्या था? परी की बात सुनते ही महेश ने बाग की खुदाई बस फिर क्या था? परी की बात सुनते ही महेश ने बाग की खुदाई आरंभ कर दी। आरंभ यानी शुरू कर दी। उसने सारा बाग खोद डाला, पर उसे खजाना नहीं मिला। रात हुई और प्रतिदिन की भांति वह आज भी नदी किनारे अपने बाग में आकर बैठ गया। अभी वह बाग में बैठा ही था कि इतने में परी वहाँ गई। महेश ने कहा, तुमने मुझसे झूठ बोला? इस बाग में कहीं कोई खजाना नहीं है। परी मुस्काई और बोली, खजाने की चाबी देने आई हूँ तुम्हें। ये टहनियाँ लो और इन्हें बाग में रोप दो, यानी कि बो दो। कुछ दिन बाद इनकी सिंचाई करना और फिर भी खजाना ना मिले तो बताना। अजीब सी टहनियों का गट्ठर था। अजीब यानी कि समझ में नहीं आ रहा था, एकदम अद्भुत जैसे। महेश ने गट्ठर खोला, टहनियाँ ली और उन्हें एक एक करके थोड़ी थोड़ी दूर पर बाग में रोप दी। कुछ महीनों बाद उन टहनियों में अंकुर फूट आए, यानी कि छोटी छोटी पोपले उठ गई। उसने नदी के जल से उन टहनियों की सिंचाई की। देखते ही देखते टहनियाँ बेलों के रूप में बढ़ने लगी। महेश ने उनको लाठियों का सहारा देकर खड़ा किया। थोड़े दिनों में बेलों पर अंगूर ही अंगूर दिखाई देने लगे। अंगूर इतने मीठे जैसे शहद। चारों ओर बात फैल गई कि महेश के बाग के अंगूर शहद जैसे मीठे हैं। अंगूर खरीदने के लिए दूर दूर से व्यापारी आने लगे। मुँह मांगी कीमत देकर व्यापारी महेश से अंगूर खरीद कर ले जाते। महेश के पास बहुत सारा धन इकट्ठा हो गया। वह रातों रात अमीर बन गया। आज महेश बहुत प्रसन्न था। प्रसन्न अर्थात बेहद खुश था। रात को परी फिर आई। उसने महेश से पूछा, कैसे हो? खजाना मिला क्या? महेश ने उत्तर दिया, हाँ मिला। महेश तुरंत बाग में गया। तुरंत यानी कि बिल्कुल उसी समय। वो तुरंत बाग में गया और अंगूरों का एक गुच्छा तोड़ लाया। वह परी से बोला, यह मेरी मेहनत का खजाना है। यह फल तुम भी खाओ, यह मेरी मेहनत का फल है। महेश की बात सुनकर परी खुश हो गई। परी ने अंगूर खाए और बोली, तुम्हारी मेहनत के फल वास्तव में बहुत मीठे हैं। परी फिर बोली, देखा, मेहनत का फल कितना मीठा होता है, इसलिए अब मेहनत करना और सदा मीठे मीठे फल खाना। इतना कहकर परी अदृश्य हो गई। अदृश्य यहाँ से यानी कि वहाँ से गायब हो गई।
तो बच्चों, आपने देखा, मेहनत का फल सच में मीठा होता है। चाहे वो महेश द्वारा की गई बाग में मेहनत हो या आपकी परीक्षा में की गई मेहनत हो। जहाँ भी आप मेहनत करेंगे, आप उसका फल मीठा ही पाएँगे। अब आप भी इस कहानी से मिलने वाली शिक्षा को अपने जीवन में ज़रूर अपनाइएगा और मेहनत से दूरी मत बनाइएगा। अब आप भी इस पाठ से मिलने वाली शिक्षा को अपने जीवन में ज़रूर अपनाइएगा और मेहनत से दूरी नहीं बनाइएगा। अब इस पाठ का अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।